नमस्कार स्वागत है आपका JJN News में मैं हूँ आपके साथ महम्माद वेस UAE की राजदानी अबुदाभी में आयोजित जुजुट्सु कराटे चेंबेशिप से लोटे कराटे खिलाडियों का हल्दवानी में देभूमी उद्योग यापार मंडल के प्रदेश अध्यक्ष हुकुम सिंग कुवर ने जोरदार स्वागत किया हुकुम सिंग कुवर ने कहा कि जुजुट्सु खेल के अभी लोगों में जानकारी कम है इसलिए खिलाडियों का उच्छा वरदानकर इसे फैलानी की जरूरत है जो जिस्सु के बारे में लोगों को जानकारी नहीं थी जब हमारे बच्चे मिने जोसी जी के नित्तत में लखेरा जी के नित्तत में वहाँ आगो धावी में गे जो एसेन गेम से था थर्ड पोस्ट लाई हमारी यह अपनी दिभ्या पांडे और अखेला जी शिक्स पोसिंच लाए तो लोगों के दिमाग में आए कि यह भी कोई गेम है आज हमें गर्व है कि उत्राखंड की धर्ती से इनको एसेन गेमस में तीसरी पोजिशन लाना और शिक्स पोजिशन लाना बहुत बड़ी उपलब दी है अगले साल जो चाइना में गेमस हो रहे हैं आम चाहरे हैं कि यह गोल्ड मेलिन वहाँ से लाई आज इनमें हमका सम्मान किया है और उत्राखंड सरकार से मैं नियो दिन करना चाहता हूँ कि इस गेम को आगे बढ़ाने के लिए उकारवाई करें और इनको प्रोसान राज के रूप में कुछी कुछ है वहीं UAE में भारत की ओर से प्रतिनिधित्व करने वाले जूजुट्सू के रास्ट्री महासची विने जोशी का कहना है कि अबुदाबी में आयुजीत जूजुसू कराड़े चैंबिर्शिप में भारती खिलाडियों का निस सालो क्या पेक्षा इस साल शांदार प्रदर्शन रहा जहां पैतालीस सदस्सी खिलाडियों के दल में एक सुणड पदक, आठ रजद पदक और चौदा कांसी पदक जीत कर देश का नाम रोशन किया तो वहीं उत्रगंट से खिलाड़ी नवयपांडे ने 48 किलोग्राम वर्ग में एशिया के खिलाड़ियों में तीसरा इस्तान हासिल करके देश का नाम रोशन किया उसके अपने इलाके में पहचान मनें ताकि वह जाता जोश के साथ अपनी परफॉमेंस आगे कर पाई तो कि अल्टिमेटली हम सब यह कर रहे हैं अपने खेल को अपने देश को बढ़ावा देने के लिए कि हां और आज जो परदशनीम तीनों लड़कियों ने किया उत्तर परफॉमानी लोग हैं उनको चाहिए कि इस दिशा में हमारी मदद करा हम लोगों को हमारी बातों को सरकार तो पहुंचवाएं तो इस खबर में अब एक लिवस इतना ही वाकि देश और प्रदेश की खबरों गले देखते रहें जे जैन नीउस नमसकार